हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 29 मार्च से संबंधित Uttar Pradesh के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों, ये जो Uttar Pradesh daily current affair का वीडियो है ये यूपी के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स जैसे UPPSC, RO, ARO, Uttar Pradesh शिक्षक भर्ती यानी सुपर टेट का जो एग्जाम होने वाला है, और इसके अलावा यूपीएसआई यानी Uttar Pradesh के जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप Uttar Pradesh के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को रेगुलर जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तत्परता सूचकांक 2021 में Uttar Pradesh किस स्थान पर है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, छठवें स्थान पर। अगला क्वेश्चन है, Uttar Pradesh में किस स्थान पर मंगोलिया में आयोजित एशियन कुश्ती चैंपियनशिप के लिए भारतीय कुश्ती टीम का चयन किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, लखनऊ में। और दोस्तों, Uttar Pradesh करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इस PDF में हमने जनवरी से लेकर के दिसंबर 2021 तक Uttar Pradesh करंट अफेयर के सभी इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और दोस्तों, इसके साथ ही अगर आपको मंथली करंट अफेयर डाउनलोड करनी है यानी जनवरी मंथ या फिर फरवरी मंथ 2022 की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, PDF डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया सरकार ने भारत को 29 पुरातात्विक कलाकृतियां वापस की हैं, इसमें Uttar Pradesh से संबंधित मूर्ति कौन सी है? तो लक्ष्मी नारायण की जो मूर्ति है वो Uttar Pradesh से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन किस स्थान पर है जहां पर हाल ही में ट्यूलिप फेस्टिवल शुरू किया गया? तो जो ट्यूलिप गार्डन एशिया का सबसे बड़ा है वो जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में स्थित है और हाल ही में श्रीनगर में ट्यूलिप फेस्टिवल शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में देश की पहली हल्के वजन की ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है, इस ट्रेन की बॉडी किस धातु से बनी है? तो ये जो ट्रेन है वो एल्यूमिनियम से बनाई गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पश्चिम बंगाल में विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। अगला क्वेश्चन है, Unfilled Barrels India's Oil Story नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं ऋचा मिश्रा। अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय में सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Vinod ji Khandare को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रितु खंडूरी किस राज्य की विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी? तो जो रितु खंडूरी है ये उत्तराखंड विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी है। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, किस शहर में बनास डेयरी काशी संकुल परियोजना शुरू की गई? तो ये जो परियोजना है ये वाराणसी में शुरू की गई है, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। Uttar Pradesh राज्य के वाराणसी जिले में पीएम मोदी ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए बनास डेयरी संकुल परियोजना की आधारशिला रखी। बनास डेयरी संकुल परियोजना के साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 विकास परियोजना का भी शिलान्यास किया, जिनकी कीमत आठ सौ सत्तर करोड़ रुपए है। बनास डेयरी 30 एकड़ भूमि में स्थापित की जाएगी, जिस पर कुल 475 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और इससे प्रतिदिन इससे प्रतिदिन 5 लाख लीटर दूध को इकट्ठा करके वितरित किया जाएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना है कि Uttar Pradesh में जो है किस जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए बनास डेयरी संकुल परियोजना की आधारशिला रखी, तो ये वाराणसी में आधारशिला रखी गई है। अब दोस्तों वाराणसी की बात है तो वाराणसी के बारे में थोड़ा जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैप में देखेंगे कि वाराणसी कहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये है मैप में वाराणसी। ये जो वाराणसी है ये Uttar Pradesh के किन किन जिलों की सीमा को साझा करता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे जौनपुर है, इसके अलावा यहाँ पर है गाजीपुर, इसके साथ ही चंदौली, मिर्जापुर और संत रविदास नगर, यानी कि इसका नाम अब हो गया है भदोही। तो ये वो जिले हैं जो कि वाराणसी की सीमा को टच करते हैं। अब दोस्तों वाराणसी से संबंधित और भी कुछ क्वेश्चन है जो कि आपको ध्यान रखनी है। वाराणसी का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या है, तो बनारसी रेशम साड़ियां, बनारस का एक जिला एक उत्पाद है। इसके साथ ही ध्यान रखना है कि वाराणसी के प्रमुख मेले और महोत्सव कौन कौन से हैं, तो नकटैया मेला है, वाराणसी महोत्सव है और दशहरा मेला, ये वाराणसी से संबंधित है। और दोस्तों हाल ही में देश का पहला फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन बनाया गया, कहां पर बनाया गया, तो ये वाराणसी में बनाया गया। और इसके अलावा देश का जो पहला गंगा रोपवे है वो कहां पर बन रहा है, तो ये भी वाराणसी में बन रहा है। तो ये कुछ क्वेश्चन है वाराणसी से रिलेटेड जो कि आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी द्वारा प्रकाशित एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के अनुसार दुनिया का दूसरा सर्वाधिक ध्वनि प्रदूषित शहर कौन सा रहा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी मुरादाबाद, जो कि Uttar Pradesh में स्थित है।
दोस्तों, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी ने एक रिपोर्ट जारी की है, किस नाम से? तो एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के नाम से। तो इसके अनुसार ये बताया गया कि दुनिया का जो सबसे ध्वनि प्रदूषित शहर है वो कौन सा है? तो ये है बांग्लादेश की राजधानी ढाका। इसका नाम आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और दोस्तों, ये क्वेश्चन भी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए आपको इस क्वेश्चन को नोट करना है कि दुनिया का सबसे ध्वनि प्रदूषित शहर कौन सा रहा? तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका। वहीं रिपोर्ट के अनुसार अगर देखा जाए कि दुनिया का दूसरा सबसे ध्वनि प्रदूषित शहर कौन सा है, तो यह है Uttar Pradesh का मुरादाबाद। ये दुनिया का दूसरा सबसे ध्वनि प्रदूषित शहर है। दोस्तों, ढाका जो शहर है ये सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषित है। यहाँ पर जो ध्वनि का उच्चतम स्तर है वो कितना मापा गया है, तो 2021 में सबसे उच्चतम स्तर 119 डेसिबल का यहाँ पर दर्ज किया गया। वहीं जो Uttar Pradesh का मुरादाबाद है, यहाँ पर 114 डेसिबल तक ध्वनि प्रदूषण को मापा गया है। दोस्तों, तीसरे स्थान पर कौन सा शहर है? तो पाकिस्तान की जो राजधानी है इस्लामाबाद, ये 105 डेसिबल के साथ तीसरे स्थान पर है। अब दोस्तों, अगर बात की जाए इस रिपोर्ट के अनुसार कि दुनिया के सबसे शांत शहर कौन से हैं, यानी जहां पर ध्वनि प्रदूषण सबसे कम है, तो सबसे कम ध्वनि प्रदूषण यानी सबसे शांत शहर वो कौन सा रहा? तो इरबिड। ये कहां पर है? ये जॉर्डन में है। इसका नाम भी काफी इंपॉर्टेंट है, दोनों ध्यान रखने हैं। इरबिड ये जॉर्डन में है। इसके बाद जो दूसरा सबसे शांत शहर है वो है लियोन, जो कि फ्रांस में स्थित है, और इसके बाद है मैड्रिड, जो कि स्पेन में स्थित है। और जो सबसे शांत शहर है यहाँ पर जो ध्वनि का स्तर है वो कितना मापा गया, तो 60 डेसिबल यहाँ पर मापा गया है। अब दोस्तों, यहां से आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि पहले नंबर पर कौन सा है सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषित, ढाका। दूसरे स्थान पर कौन सा है, तो Uttar Pradesh का मुरादाबाद। और सबसे शांत शहर कौन सा है, इरबिड, जो कि जॉर्डन में है। और दोस्तों, इस रिपोर्ट से संबंधित आपको ध्यान रखना है कि ये जो रिपोर्ट है इसमें कितने शहरों को शामिल किया गया था, तो दुनिया भर के कुल इकसठ शहरों को इसमें स्थान दिया गया था, ये चीज ध्यान रखनी है। और दोस्तों, यूएनईपी यानी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय आपको ध्यान रखना है कहां पर है, तो नैरोबी केन्या में इसका मुख्यालय है। और इनके प्रमुख कौन है, यानी यूएनईपी के जो चीफ हैं वो कौन है, तो इंगर एंडरसन, ये यूएनईपी के चीफ हैं। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण मंत्रालय ने प्रत्येक साल 5 अक्टूबर को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में नामित किया गया और इस वर्ष से शुरू होकर ये प्रतिवर्ष मनाया जाएगा। यह दिन जागरूकता पैदा करने पर केंद्रित होगा क्योंकि यह गंगा डॉल्फिन सहित डॉल्फिन संरक्षण का एक अभिन्न अंग है। इस दिन डॉल्फिन के संरक्षण के लिए लोगों की भागीदारी पर भी ध्यान दिया जाएगा। भारत में ज्यादातर जो गंगा डॉल्फिन है ये डॉल्फिन मीठे पानी की एक प्रजाति है और यह असम, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान और Uttar Pradesh और पश्चिम बंगाल में लंबी गहरी नदी में देखी जाती है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा जो है एक दिवस नामित किया गया है 5 अक्टूबर को। कौन सा दिवस मनाया जाएगा? तो राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में 5 अक्टूबर को हर साल मनाया जाएगा। और इसे क्यों शुरू किया गया है? तो ये जो दिवस है ये डॉल्फिन के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की विकास दर कितने फीसदी रहने का अनुमान लगाया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 4.6%। संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2022 के लिए भारत के वृद्धि दर के अनुमान को 6.7% से घटा करके 4.6% कर दिया। संयुक्त राष्ट्र ने जारी अपनी एक रिपोर्ट में कहा कि यूक्रेन से चल रहे युद्ध के कारण भारत को ईंधन की आपूर्ति प्रभावित हो सकती है, जिससे इसकी कीमतों में उछाल आ सकता है। साथ ही व्यापार प्रतिबंधों, खाद्य मुद्रास्फीति, सख्त नीतियों और वित्तीय मोर्चे पर स्थिरता की चिंता जैसे कारक भी भारतीय अर्थव्यवस्था को प्रभावित कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी जो है संयुक्त राष्ट्र ने 2022 के लिए भारत की जो वृद्धि दर है उसको 6.7% से घटा करके 4.6% बताया है। और ऐसा क्यों कहा है? तो इसलिए कि जो यूक्रेन में अभी युद्ध चल रहा है तो उस वजह से बताया गया कि भारत में जो है ईंधन की जो आपूर्ति है वो प्रभावित हो सकती है, जिससे ईंधन की कीमतों में जो है काफी उछाल आ सकता है। अब दोस्तों संयुक्त राष्ट्र से आपको संबंधित ध्यान रखना है कि यूनाइटेड नेशन यानी यूएन, इसकी जो स्थापना है वो कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर, 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई और इसीलिए हर साल 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे भी मनाया जाता है। दोस्तों यूनाइटेड नेशन का मुख्यालय कहां पर है? तो न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय है। और वर्तमान में जो यूनाइटेड नेशन है इसके चीफ कौन है? तो एंटोनियो गुटेरस वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशन के चीफ हैं, यानी सेक्रेटरी जनरल हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रति व्यक्ति आय के मामले में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सिक्किम। प्रति व्यक्ति आय के मामले में जो सिक्किम है ये शीर्ष स्थान पर रहा। यह रिपोर्ट दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनोज सिसोदिया के द्वारा जारी की गई है। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार साल 2021 में प्रति व्यक्ति आय जो है ये सालाना आधार पर 16.81% से बढ़कर के चार लाख एक हजार नौ सौ बयासी हो गई है। इस रैंकिंग में पहले स्थान पर सिक्किम है, दूसरे स्थान पर गोवा और तीसरे स्थान पर दिल्ली जैसे केंद्र शासित प्रदेश रहे। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि प्रति व्यक्ति आय के मामले में जो एक रिपोर्ट जारी की गई है उसके अनुसार शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा, तो ये रहा है सिक्किम। और यहां पर जो प्रति व्यक्ति आय है वो सालाना कितनी रही, तो चार लाख एक हजार नौ सौ बयासी यहां पर प्रति व्यक्ति आय रही। अब दोस्तों सिक्किम की यहां पर बात है तो सिक्किम के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले यहां पर मैप में देखेंगे कि सिक्किम कहां पर है। तो यहां पर आप देखेंगे ये है मैप में सिक्किम। जो सिक्किम है ये भारत के किस राज्य की सीमा को टच करता है, तो सिक्किम केवल एक राज्य की सीमा को टच करता है और वो कौन सा है, तो वेस्ट बंगाल। ये यहां से यहां तक गया है और ये सिक्किम की सीमा को साझा करता है। दोस्तों जो सिक्किम है ये कितने देशों की सीमा को साझा करता है, तो तीन देशों की। एक तो यहां पर आप नेपाल देखेंगे, इसके साथ ही ऊपर की ओर है चीन और यहां पर है भूटान। तो ये तीन देश हैं जिनकी सीमा को साझा करता है सिक्किम। दोस्तों सिक्किम की कैपिटल क्या है, तो गंगटोक सिक्किम की कैपिटल है। सिक्किम के चीफ मिनिस्टर कौन है, तो प्रेम सिंह तमंग सिक्किम के चीफ मिनिस्टर हैं। और सिक्किम के गवर्नर कौन है, तो गंगा प्रसाद सिक्किम के गवर्नर हैं। और सिक्किम में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो एक यहां पर लोकसभा सीट की संख्या है और एक यहां पर राज्यसभा सीट की संख्या है। और दोस्तों सिक्किम से संबंधित ध्यान रखना है कि ये जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है, तो ये हो जाएगा आपका सिक्किम। और जो गोवा है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में 10 दिवसीय मेगा लाल किला महोत्सव भारत भाग्य विधाता का उद्घाटन किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली में। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने दिल्ली के लाल किले में 10 दिवसीय मेगा लाल किला महोत्सव भारत भाग्य विधाता का उद्घाटन किया। लाल किला उत्सव का आयोजन केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा आजादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में किया गया है। मंत्रालय ने इस आयोजन को आयोजित करने के लिए डालमिया भारत समूह यानी डीबीजी के साथ सहयोग किया, क्योंकि डीबीजी ने लाल किले को अपने स्मारक मित्र के रूप में अपनाया है। ये जो त्योहार है ये भारत के हर हिस्से की विरासत, संस्कृति और विविधता का जश्न मनाएगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि हाल ही में केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री जो स्मृति ईरानी है, इन्होंने भारत भाग्य विधाता जो एक महोत्सव है इसका उद्घाटन किया है। कहां पर किया है, तो दिल्ली के लाल किले में इस 10 दिवसीय महोत्सव का उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसने हाल ही में स्विस ओपन 2022 के महिला एकल का खिताब जीत लिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, PV Sindhu ने। और यहां पर आप इमेज में देख सकते हैं यह है पीवी सिंधु, जिन्होंने स्विस ओपन 2022 का महिला एकल का खिताब जीता है।
पीवी सिंधु ने हाल ही में स्विस ओपन 2022 के महिला एकल का खिताब जीत लिया है। टूर्नामेंट में अपना लगातार दूसरा फाइनल खेल रही दो बार की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु ने चौथी वरीयता प्राप्त थाईलैंड की खिलाड़ी को उनचास मिनट तक चले मुकाबले में 21-16 और 21-8 से हरा दिया है। पीवी सिंधु ने उनचास मिनट में फाइनल में अपने नाम किया। इस सीजन में यह उनका दूसरा महिला एकल खिताब है। तो दोस्तों अच्छे से ध्यान रखना है कि स्विस ओपन 2022 का जो महिला एकल का खिताब है वो किसने जीता, तो ये जीता है पीवी सिंधु ने। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय अभिनेता को अबू धाबी के यस आइलैंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Ranveer Singh को। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं ये अभिनेता रणवीर सिंह, जिन्हें अबू धाबी के यस आइलैंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। रणवीर सिंह को अबू धाबी के यस आइलैंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। अबू धाबी का यस आइलैंड दुनिया के बेहतरीन एंटरटेनमेंट डेस्टिनेशंस में से एक है। रणवीर यस है खास के वीडियो के जरिए यहाँ की खूबियों और एडवेंचर से भरपूर जर्नी की झलक दिखा रहे हैं। वे वीडियो के जरिए यस आइलैंड की खासियतों के बारे में बता रहे हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि जो अबू धाबी का यस आइलैंड है इसका ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया, तो अभिनेता रणवीर सिंह को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसने 28 मार्च 2022 को लगातार दूसरी बार गोवा के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Pramod Sawant ने। प्रमोद सावंत ने 28 मार्च 2022 को लगातार दूसरी बार गोवा के मुख्यमंत्री के पद की शपथ ली है। गोवा के राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। प्रमोद सावंत उत्तरी गोवा के सांखालिम से विधायक हैं। साल 2017 में जब मनोहर पर्रिकर के नेतृत्व में बीजेपी ने अपनी सरकार बनाई तो उन्हें विधानसभा अध्यक्ष चुना गया। उन्होंने पर्रिकर के निधन के बाद मार्च 2019 में पहली बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में अभी किसने शपथ ली है, तो प्रमोद सावंत ने दूसरी बार गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। दोस्तों अभी जो है पांच राज्यों में चुनाव हुए थे मुख्यमंत्री पद के, तो पांचों आपको ध्यान रखने हैं। एक हुआ था Uttar Pradesh में, और Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री कौन बने, तो योगी आदित्यनाथ दूसरी बार Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री बने। इसके साथ ही पंजाब में चुनाव हुआ तो पंजाब के मुख्यमंत्री कौन बने, तो भगवंत मान पंजाब के मुख्यमंत्री बने हैं। इसके अलावा जो मणिपुर है वहां पर एन बीरेन सिंह मुख्यमंत्री बने, और उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं पुष्कर सिंह धामी, और जो गोवा के मुख्यमंत्री बने हैं वो प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री बने हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, सितंबर 2022 के लिए।
केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को छह महीने यानी सितंबर 2022 तक के लिए बढ़ा दिया है। इस योजना के तहत प्रति व्यक्ति प्रति माह पांच किलो अनाज मुफ्त दिया जाता है। इस योजना का चरण 5 दिसंबर 2021 से शुरू हुआ था, जो कि और मार्च 2022 में समाप्त होने वाला था, लेकिन अभी इसे जो है सितंबर 2022 तक के लिए फिर से बढ़ा दिया है, यानी प्रति व्यक्ति जो है पांच किलो अनाज मुफ्त में दिया जाएगा सितंबर 2022 तक। तो दोस्तों ये थे 29 मार्च से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का audio revision करना है तो इसका audio revision आप Khabri ऐप पर कर सकते हैं। Khabri ऐप पर आपको कैसे जुड़ना है तो Khabri ऐप के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और वहां पर आपको Khabri एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। Khabri एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक लिंक मिलेगी audio revision on Khabri, जिस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप Khabri एप्लीकेशन पर पहुंच जाएंगे और वहां पर आपको एक चैनल शो होगा UP Exam Crazer, जिसे आपको फॉलो कर लेना है और फॉलो करने के बाद आपको सारे जो ऑडियो हैं वो आपको मिलने लगेंगे। तो दोस्तों ये था कल का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश का पहला काऊ सफारी कहां स्थापित करने का निर्णय लिया गया? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर डी था, उरई डिस्ट्रिक्ट जालौन में। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में भारत की पहली स्टील रोड का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है पंजाब, सी है गुजरात और डी है राजस्थान। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.